Hello friends, welcome to editorialanalysis by Simplified Civil Services. आज 29 दिसंबर को टोटल तीन आर्टिकल डिस्कस करेंगे। आज के तीनों आर्टिकल thehindu से लिए गए हैं। फर्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस किया जाएगा वो thehindu से लिया है, ओल्ड एंड स्ट्रॉन्ग। ये आर्टिकल इंडो रशियन रिलेशनशिप के ऊपर है। इस आर्टिकल के थ्रू हम एक मेंस का क्वेश्चन प्रिपेयर करेंगे 2024 के लिए। बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी समय से पेंडिंग है इंडिया रशिया रिलेशनशिप के ऊपर क्वेश्चन। नेक्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस करेंगे वो है डिस्पेयर इन डिस्ट्रेस। इसमें हम dunki रूट के बारे में बात करेंगे और रिसेंटली इसके ऊपर शाहरुख खान की एक मूवी भी आई है, उसे भी थोड़ा बहुत डिस्कस किया जाएगा। नेक्स्ट और आज का लास्ट आर्टिकल है इस pegasus spyware targeting journalist in India. ये आर्टिकल आपके प्रीलिम्स 2024 के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही आप मेंस, मेंस में भी मेंशन कर सकते हैं कि चैलेंजेस में राइट अगेंस्ट प्राइवेसी के। ठीक है, टोटल तीन आर्टिकल डिस्कस किए जाएंगे। अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। शुरू करते हैं हमारा एनालिसिस। हमारा फर्स्ट आर्टिकल है ओल्ड एंड स्ट्रॉन्ग। यह आर्टिकल thehindu में आया है। G S two I R mains के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जनरली upsc मेंस में इंटरनेशनल रिलेशन में बायलैटरल रिलेशंस नहीं पूछे जाते हैं, हमेशा ग्रुपिंग के ऊपर ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं। फॉर एग्जांपल एस सी ओ इस बार आया था, ब्रिक्स, जी ट्वेंटी, इस तरह के ग्रुपिंग पे सवाल आने के संभावनाएं ज़्यादा होती है, लेकिन बायलैटरल रिलेशन भी आते हैं। यूएस इंडिया आपको पूछा जा चुका है, ठीक है, मालदीव्स इंडिया पूछा जा चुका है, इंडिया श्रीलंका पूछा जा चुका है। तो इस तरीके से बायलैटरल भी आते हैं और इंडिया रशिया बहुत समय से पेंडिंग है। 2024 में इंडो रशिया रिलेशनशिप के ऊपर क्वेश्चन आपको आ सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसलिए हम लोग एक पूरा मेंस का क्वेश्चन प्रिपेयर करेंगे इस आर्टिकल के थ्रू। इंडिया रशिया रिलेशनशिप को डिटेल में समझेंगे। उससे पहले समझते हैं कि न्यूज़ में क्यों है इंडिया रशिया रिलेशनशिप। तो रिसेंटली हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं जयशंकर जी, उन्होंने रशिया में विज़िट की है। पाँच दिन की ये विज़िट है और दोनों ही कंट्री इस मीटिंग और विज़िट को सक्सेसफुल और प्रोडक्टिव बनाने में लगी हुई है। पहली बार हॉलीडे सीज़न के जस्ट पहले रशिया में high officials, high foreign official visit हो रही है। ये काफ़ी अनयूजुअल टाइम पे विज़िट हो रही है। और एक और चीज़ जो बहुत ज़्यादा अनयूजुअल हुई है वो है रशिया के जो प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन, वो पहली बार लोअर रैंकिंग फॉरेन ऑफिशियल से मिल रहे हैं। एम, जो एस जयशंकर जी हैं एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर, उनके साथ जो है पुतिन ने मीटिंग की है। ये दोनों ही चीज़ काफ़ी अनयूजुअल है और समझ में आता है कि दोनों ही कंट्री, कंट्री कितनी डेस्परेट है अपने रिलेशनशिप को बेहतर करने के लिए। ये सारी चीज़ें किस बैकड्रॉप में हो रही है?
रिसेंटली जो प्राइम मिनिस्टर हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी हैं, उन्होंने एनुअल लीडरशिप समिट में जो है विज़िट नहीं किया था, स्किप कर दिया था। ठीक है, ये एक अनब्रोकन ट्रेडिशन था। 2000 में ये शुरुआत की गई थी एनुअल लीडरशिप समिट की, जिसमें हेड ऑफ द स्टेट जाया करते थे दोनों कंट्रीज़ के, है ना, और विज़िट किया करते थे। लेकिन 2021 के बाद से लगातार दो साल तक हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो इस एनुअल समिट में जो है पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, इस पार्ट इस एनुअल समिट में जा नहीं रहे हैं, विज़िट नहीं कर रहे हैं। इसके बैकड्रॉप में ये बेसिकली जो विज़िट है इसकी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है, क्योंकि जब इस तरीके की लीडरशिप स्किप की जाती है, इस तरीके की लीडरशिप समिट स्किप की जाती है, तो क्वेश्चंस उठने लगते हैं कि इंडिया के रिलेशन रशिया के साथ कहीं बिगड़ तो नहीं रहे हैं। हालाँकि इंडिया ने जो है यूक्रेन इशू में है ना शांति बनाई रखी थी, कुछ भी क्रिटिसिज्म नहीं किया था, ना ही रशिया का और ना ही उसने वोकली सपोर्ट किया था यूक्रेन को। ठीक है, तो कहीं ना कहीं सटल जो है आ, किसको जो है सपोर्ट किया है इंडिया ने, कहीं ना कहीं इंडिया रशिया को साइलेंटली सपोर्ट कर रहा है। इसके अलावा बहुत सारे इश्यूज़ हैं, उनके बारे में बात करेंगे। उससे पहले हम बात कर लेते हैं रशिया इंडिया के रिलेशनशिप की हिस्टोरिकल टाइज़ की। ठीक, तो इंडिया का अगर बात करें तो रशिया जो है टाइम एंड टेस्टेड फ्रेंड है। अगर आप बात करें कोल्ड वॉर एरा में भी तो दोनों कंट्रीज़ के जो टाइज़ थे बहुत ज़्यादा क्लोज थे, है ना। रशिया ने इंडिया को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया था, स्पेशली यूएन रिजोल्यूशंस में जो कि कश्मीर से रिलेटेड थे, उसमें रशिया हमेशा वीटो कर दिया करता था। जब भी यूएन में कश्मीर के मुद्दे को उठाया जाता था उसमें हमेशा से रशिया ने इंडिया का सपोर्ट किया है और वीटो किया है। और उसके अलावा कोल्ड वॉर के समय में इंडिया के जो टाइज़ थे वो बहुत स्ट्रॉन्ग थे, specially in defence area. India को बहुत ज़्यादा जो इक्विपमेंट प्रोवाइड किया करता था वो रशिया किया करता था और ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी भी किया करता था, ताकि इंडिया जो है खुद अपना जो इक्विपमेंट है डिफेंस इक्विपमेंट उसको प्रोड्यूस कर सके। साथ ही में जो पेमेंट मोड होता था वो रुपी रूबल में होता था, ठीक है, डॉलर का यूज़ नहीं किया करते थे उस ज़माने में भी। ठीक है, तो ये बेसिकली हमारे ड्यूरिंग कोल्ड वॉर टाइज हुआ करते थे। अभी देखें क्या क्या कन्वर्जेंस एरिया है दोनों कंट्रीज़ के बीच में, तो सबसे पहला हो जाएगा ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट। दोनों ही कंट्री जो है के बायलैटरल ट्रेड काफ़ी अच्छे हैं। सेवन्थ लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है इंडिया का रशिया बाय वॉल्यूम। नेक्स्ट बात करेंगे जो सबसे इम्पॉर्टेंट दोनों कंट्रीज़ के बीच में कन्वर्जेंस है या फिर इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है, डायमेंशन है उनके रिलेशन का, वो है defence and security relation. Defence की बात करें तो पहले इंडिया जनरली इक्विपमेंट ख़रीदा करता था, अब दोनों ही जॉइंट कोलोबरेट कर रहे हैं और चीज़ें मिलकर बना रहे हैं। इसका एग्जाम्पल मैंने लिख दिया है ब्रह्मोस मिसाइल। इंडिया और रशिया दोनों के द्वारा मिलकर ये मिसाइल तैयार की गई है। इसके अलावा इंडिया जो है डिफेंस इक्विपमेंट खरीद भी रहा है। For example S four hundred Triumph purchased by India recently, ठीक है। और अगर आप सिक्योरिटी टाइज की बात करें तो दोनों कंट्रीज़ के बीच में ट्राई सर्विस एक्सरसाइज हो रही है जिसका नाम इंदिरा है। लगातार हर साल जो है ये एक्सरसाइज कंडक्ट की जाती है। नेक्स्ट अगर बात करें तो है nuclear relation. Kudankulam Kudankulam national nuclear power plant ये जो है रशिया की हेल्प से बिल्ड किया जा रहा है। इवन बांग्लादेश में इंडिया और रशिया दोनों मिलके न्यूक्लियर पावर प्लांट डेवलप कर रहे हैं। इसके अलावा स्पेस में भी कोलोब्रेशन देखने के लिए मिलता है, specially in human space flight programme में इंडिया जो है रशिया की बहुत ज़्यादा हेल्प ले रहा है। इंडिया का जो गगनयान मिशन है उसमें कहीं ना कहीं रशिया इंडिया को सपोर्ट कर रहा है और स्पेस को स्पेस फील्ड में भी दोनों कंट्री बहुत ज़्यादा क्या करती हैं, कन्वर्ज करती है। नेक्स्ट अगर बात करें कल्चरल रिलेशन भी बहुत अच्छे हैं दोनों कंट्री के। लगभग 20 रशिया के ऐसे इंस्टीट्यूशन हैं जहाँ हिंदी पढ़ाई जाती है। योगा, म्यूज़िक इंडिया का वहाँ पर बहुत ज़्यादा फेमस भी है। इसके अलावा जो अभी रिसेंटली एक और डायमेंशन बढ़ा है वो है एनर्जी सिक्योरिटी। दोनों कंट्री के बीच में डिस्टेंस बहुत होने के कारण जनरली रशिया जो कि ऑयल प्रोड्यूसिंग नेशन है, इंडिया को एक्सपोर्ट नहीं कर पाता था, लेकिन रिसेंटली जो है प्राइसेस बहुत कम होने के कारण जो रशिया यूक्रेन वॉर हुई है उसके कारण वेस्टर्न सैंक्शंस के कारण ऑयल के प्राइस, क्रूड ऑयल के प्राइस कम होने के कारण ट्रांसपोर्टेशन के बाद भी इंडिया को ऑयल बहुत सस्ता पड़ रहा है। और इंडिया ने रिसेंटली जो एनर्जी एनर्जी सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए रशिया से ऑयल परचेज़ करना बहुत ज़्यादा शुरू कर दिया है और धीरे-धीरे उसका जो प्रपोर्शन है इंडिया के टोटल इंपोर्ट में वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। और रीसेंट विजिट में भी जो जयशंकर जी हैं उन्होंने कहा है कि इंडिया जो है अपना इंपोर्ट रशिया से बढ़ाएगा। तो ये हमारे कुछ कन्वर्जेंस पॉइंट हो जाएंगे। मेन चीज़ें क्या है इंडिया रशिया रिलेशनशिप के बीच में, वो है strategic significance for India and Russia. India के लिए क्यों इतना इम्पॉर्टेंट है रशिया, ये समझते हैं। इंडिया को हमेशा सपोर्ट करता है यूएन में, स्पेशली कश्मीर वाले रिजोल्यूशन में हमेशा वीटो किया गया है रशिया के द्वारा। उसके बाद balancing the relation in multipolar world, obviously India के लिए इम्पॉर्टेंट पार्टनर है यूएस, चाइना और रशिया, तीनों के साथ इंडिया जो है अच्छे रिलेशन रखना चाहता है। It is a part of major grouping G twenty, BRICS and S C O. Therefore इंडिया को सपोर्ट की ज़रूरत होगी इन ग्रुपिंग में, इसलिए इंडिया के लिए रशिया बहुत इंपॉर्टेंट पार्टनर है। कॉम्बैटिंग टेररिज्म, ऑब्वियसली इंडिया और रशिया दोनों टेररिज्म को कॉम्बैट करने में बहुत ज़्यादा कोलोबरेट करते हैं। स्पेशली अगर आप देखें अफ़गानिस्तान में दोनों ही दोनों के व्यू कन्वर्ज करते हैं, है ना, कोई डिफरेंस नहीं है दोनों के व्यू में। अफ़गानिस्तान में जो टेररिज्म बढ़ रहा है उसको दोनों ही कंट्री कम करना चाहती है। और रशिया मिलिट्री एक्सपोर्ट्स, रशिया का जो मिलिट्री एक्सपोर्ट है, इक्विपमेंट है, वो इंडिया को चाहिए होंगे, इसलिए जो है इंडिया के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये आपके पॉइंट्स हो जाएंगे कि रशिया इंडिया के लिए क्यों इम्पोर्टेंट है। फॉर रशिया इंडिया क्यों इम्पोर्टेंट है? इंडिया का जो मार्केट है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। For example oil and defence equipment के लिए इंडिया जो है बहुत ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम करता है, तो आने वाले समय में इंडिया की डिमांड और ज़्यादा बढ़ेगी, ऑयल के इंपोर्ट्स की डिमांड बढ़ेगी, तो इंडिया जो है मार्केट प्रोवाइड कर रहा है रशिया को। दूसरा जो इम्पोर्टेंट है balancing the China and Pakistan, ठीक, चाइना को बैलेंस करने के लिए भी रशिया को ज़रूरत है इंडिया की। कहीं ना कहीं एससीओ में इंडिया की जो एंट्री है उसमें रशिया का बहुत बड़ा रोल था, ताकि चाइना को काउंटर किया जा सके एससीओ ग्रुपिंग में, ठीक। और इसी प्रकार से पाकिस्तान को भी काउंटर वैसे तो ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है, पर स्टिल कह सकते हैं आप। Next, support in multilateral grouping. Obviously multilateral grouping में इंडिया के सपोर्ट की ज़रूरत होगी रशिया को, जैसे कि अभी यूक्रेन वाला इशू हुआ था, यूक्रेन रशिया कन्फ्लिक्ट में इंडिया ने जो है है ना, शांत, मतलब कुछ कहा नहीं था, कुछ कंडेम नहीं किया किया था, और यूएन रेजोल्यूशन जो वोट हुए थे उसमें भी एब्सटेंशन था इंडिया का, इंडिया ने वोट भी नहीं डाला था। तो कहीं ना कहीं टेसिट सपोर्ट किया गया है किसके द्वारा, इंडिया के द्वारा, किसको, रशिया को। तो ये सारी चीज़ों के लिए रशिया के लिए इंडिया काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अब इश्यूज़ की बात कर लेते हैं। पहला है वीकर इकोनॉमिक टाइज, सिर्फ 8.1 बिलियन डॉलर का ट्रेड होता है दोनों कंट्रीज़ के बीच में। और अगर इंडिया यूएस की बात करें तो इंडिया यूएस के जो ट्रेड है वो 100 बिलियन डॉलर से ज़्यादा है और सरप्लस किसके फेवर में है, इंडिया के। नेक्स्ट बात करेंगे लैक ऑफ कनेक्टिविटी। कनेक्टिविटी का बहुत इशू है, इंडिया और रशिया काफ़ी ज़्यादा दूर है और कनेक्टिविटी है नहीं। अभी बहुत सारे जो प्रोजेक्ट्स कनेक्टिविटी के हैं वो भी इंस्टॉल्ड हो चुके हैं, अभी तक के जो है उस पर काम चल रहा है, लेकिन इम्प्लीमेंट पूरे तरीके से नहीं हुए हैं, एग्जीक्यूट प्रॉपरली नहीं हुए हैं। For example international north south economic corridor बनाया जा रहा है, अभी तक ये बन ही नहीं रहा है, पता नहीं कब से बनाया जा रहा है, ज़माने हो गए इसको बनाते बनाते। नेक्स्ट बात करेंगे India close relationship with US. ये जो है थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो गया है रिसेंटली इंडिया रशिया रिलेशनशिप के। इंडिया के जो रिलेशन है यूएस के साथ वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं, बहुत क्लोज टाइज हो रहे हैं। फॉर एग्जांपल क्वाड में भी इंडिया का रोल जो है सस्पिशियस मानता है कौन, रशिया, ठीक है, उनको थोड़ा सा डाउट होने लगा इंडिया की फॉरेन पॉलिसी पे। वहीं इंडिया को जो है प्रॉब्लम हो रही है किससे, रशिया के जो रिलेशन है चाइना और पाकिस्तान से। चाइना पाकिस्तान रशिया जो एक्सिस है वो इंडिया के लिए ख़तरनाक है और कहीं ना कहीं इंडिया जो है इसे काउंटर करना चाहता है। नेक्स्ट बात करेंगे India diversification in defence import. India जो है लगातार अपना, अ, डिफेंस इंपोर्ट में डाइवर्सिफिकेशन कर रहे हैं। रिसेंटली रफाल फ्रांस से ख़रीदा, इसराइल तो हम लोग ख़रीदते ही हैं इसराइल से इक्विपमेंट, और यूएस से भी हम बहुत सारे इक्विपमेंट ले रहे हैं रिसेंटली। तो इंडिया जो है अपने डिफेंस इक्विपमेंट में डाइवर्सिफिकेशन कर रहा है, अलग-अलग कंट्री से ले रहा है, और उसकी जो डिपेंडेंस थी रशिया से वो धीरे-धीरे ख़त्म होती जा रही है। और लास्ट पॉइंट है जो इशू है वो है delayed in delivery of defence import. S four hundred बहुत समय से जो है, है ना, साइन हो चुका है माओ की, इसको क्या करना है, बनाकर भेजना है, लेकिन अभी तक के एस फोर हंड्रेड की डिलीवरी नहीं हुई है। तो ये कुछ इश्यूज़ हैं जो कि चल रहे हैं इंडिया और रशिया के बीच में। होपफुली ये आर्टिकल आपको समझ में आ गया होगा, पूरा का पूरा रिलेशन आपको समझ में आ गया होगा। ये जो विज़िट है ये सारे इश्यूज़ को रिजॉल्व करने के लिए है ना की जा रही है, और होपफुली इंडिया की जो फ्रेंडशिप रहे वो इसी तरीके से आगे बढ़ते रहे और स्ट्रॉन्ग रहे। ठीक, तो ये हमारा क्या था, आर्टिकल था। आ, पूरा मेंस का क्वेश्चन हमने प्रिपेयर किया है, सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है डिस्पेयर इन डिस्ट्रेस। ये आर्टिकल thehindu में आया है, G S two G S three mains के पर्सपेक्टिव से इम्पॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट नहीं है। बेसिकली आर्टिकल इलीगल माइग्रेंट्स के ऊपर आया है, लेकिन ये इलीगल माइग्रेंट्स इंडिया के दूसरी कंट्री में मिल रहे हैं। बेसिकली अगर आप देखें तो इंडिया में बहुत सारी कंट्रीज़ के जो लो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, लो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, वहाँ से लोग इंडिया में आकर बसना चाहते हैं। क्यों बसना चाहते हैं? क्योंकि वहाँ उनकी हालत बहुत ख़राब है और उन्हें ऐसा लगता है कि इंडिया में आएंगे तो उन्हें बेहतर स्थिति मिलेगी, बेहतर जीवन मिलेगा उनके बच्चों के लिए। बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक डिस्ट्रेस में होने के कारण या रिलीजियसली परसिक्यूटेड होने के कारण वो इंडिया में घुसते हैं। उसी तरीके से इंडिया के सिटीज़न्स भी क्या करते हैं, इलीगली तरीके से, अ, यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज़ में एंटर होना चाहते हैं। उन्हें भी यही लगता है कि वहाँ पर उनकी, अ, उनका जो जीवन होगा बेहतर होगा, जो इकोनॉमिक डिस्ट्रेस में जी रहे हैं यहाँ पर वो उन्हें वहाँ पर नहीं झेलना पड़ेगा। रिलीजियस प्रोसिक्यूशन अगर उनके साथ हो रहा है तो वो वहाँ पर नहीं होगा। और वेस्टर्न कंट्रीज़ यूरोप में या फिर, अ, यूएस में जो लाइफ है वो बहुत अच्छी है, इसलिए बहुत सारे लोग इंडिया से इलीगली जो है कहाँ एंटर होने की कोशिश करते हैं? वेस्टर्न कंट्रीज़ में। जबकि ये जो जर्नी होती है वो बहुत ज़्यादा रिस्की होती है, उसके बावजूद भी जो है लोग इंडिया से जाना चाहते हैं। रिसेंटली एक एपिसोड हुआ है, उसको समझते हैं आखिर क्यों ये न्यूज़ में आया है। रिसेंटली फ्रांस फ्रांस का जो एयरपोर्ट है वहाँ से 303 लोगों को इंडिया के डिटेन किया गया और इंडिया में वापस भेजा जा रहा है। करीब 20 लोग ऐसे हैं जिन्होंने असाइलम सॉर्ट किया है, असाइलम मांगा है। 20 लोग अभी वहीं पर हैं। बाकी जितने भी लोग हैं उन्हें मुंबई में रिटर्न, मुंबई एयरपोर्ट में रिटर्न भेजा गया है। बेसिकली ये सारी चीज़ें होने का एक कारण ट्रैफिकिंग भी है। ऐसे बहुत से गरीब लोग रहते हैं, स्पेशली पंजाब और हरियाणा के किसानों की बात की जाए तो उनको बहुत सारे कंपनी वाले इस तरीके से रिझाते हैं, जो एजेंट होते हैं वो रिझाते हैं कि आप लोग ऐसा करिए, अपना ज़मीन बेच बाच दीजिए और यहाँ से यूएस शिफ्ट कर जाइए। उन्हें झूठे प्रलोभन दे करके वो उन लोगों से काफ़ी ज़्यादा पैसा लेते हैं और उनको एक पर्टिकुलर रूट से लेकर जाते हैं जिसमें काफ़ी सारी कंट्रीज़ में इलीगली जो है वो स्टॉप करते हैं और फाइनली जो डेस्टिनेशन कंट्री होती है उसमें आ, किसी न किसी तरीके से किसी न किसी रूट से एंटर होने की कोशिश करवाते हैं। इस पर्टिकुलर रूट को डंकी रूट कहा जाता है, ठीक है। और इसी के ऊपर अभी शाहरुख खान की एक मूवी भी आई थी। डंकी रूट क्या है? Illegal border crossing via indirect route with many stoppages, ठीक है। बहुत सारे स्टॉप डिफरेंट कंट्रीज़ में करते हुए इलीगली दूसरी कंट्री की बॉर्डर को क्रॉस करने वाले जो रूट होते हैं उसे हमें डंकी रूट कहते हैं, ठीक। एक और अचंभित करने वाली बात है, पिछले एक साल में यूएस में यूएस की रिपोर्ट की बात करें तो इंडिया से लगभग लगभग एक लाख लोग जो है यूएस में इलीगली एंटर होने की कोशिश करते हुए पकड़ाए गए हैं पिछले एक साल में, जो कि फाइव टाइम्स है उससे लास्ट ईयर का। मतलब 2021 की बात करेंगे तो 20,000 ऐसे लोग थे जो इंडिया से यूएस इलीगली गए थे और पकड़ा गए थे। अभी जो है फाइव टाइम्स हो गए हैं और एक लाख ऐसे लोग हैं जो इंडिया में, इंडिया से यूएस में इलीगली एंटर होने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो बेसिकली ये जो राइज इन नंबर है उसका एक रीज़न ट्रैफिकिंग भी है और ये जो रैकेट चल रहा है वो भी एक बहुत बड़ा रीज़न है।
ट्रैफिकिंग रैकेट और dunki रूट्स इतना ज़्यादा न्यूज़ में रिसेंटली इसलिए आया है क्योंकि 2019 में एक इंसिडेंट हो गया था जिसमें इंडिया से यूएस में बहुत सारे लोग इलीगली एंटर्ड होने की कोशिश कर रहे थे और उस समय पंजाब की एक छः साल की लड़की जो है डेड मिली थी कहाँ पर, अरिजोना डेजर्ट में। उसके बाद से ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। और जो रीसेंट इंसिडेंट हुआ है फ्रांस वाला भी, उसकी भी बात करें तो जो 303 लोग हैं वो जनरली पंजाब, गुजरात और हरियाणा के हैं और वो जो रीज़न बता रहे हैं वो रीज़न भी इकोनॉमिक डिस्ट्रेस है या फिर रिलीजियस पर्सिक्यूशन है। बहुत सारे लोगों का कहना है जो पंजाब से हैं कि एग्रीकल्चर में डिस्ट्रेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो सरकार को जो है पहल करने की ज़रूरत है। क्या पहल करने की ज़रूरत है? एक तो जो इकोनॉमिक डिस्ट्रेस बढ़ रहा है उस पर जो है है ना, एग्रीकल्चर इनकम बढ़ाने पे फोकस करने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। और दूसरा कि इतनी डिफ़िकल्टी से लोग जाने के लिए तैयार हैं, इसका मतलब उन्हें मिसलेड किया जा रहा है। तो जो ट्रैफिकिंग रैकेट चल रहा है, जो कंपनीज़ यहाँ पर काम कर रही है स्पेशली रूरल पंजाब और हरियाणा में, उन्हें जो है रोकने की आवश्यकता है। उन्हें इस, इस जो ट्रैफिकिंग का रैकेट है उसका भांडा फोड़ने की आवश्यकता है। इंडिया जो सिक्योरिटी एजेंसीज़ हैं उन्हें इसमें काम करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ताकि जो है लोगों को जो मिसलेड किया जा रहा है, वो लोग अपनी ज़मीनें बेच बेच के इन लोगों को 50 से 60 लाख रुपए दे रहे हैं और अपना जो है इंडिया से जाकर यूएस में बसने की कोशिश कर रहे हैं। वो भी वहाँ पर जाके क्या बन रहे हैं, इलीगल माइग्रेंट। वहाँ पर भी वो क्या बन रहे हैं, इलीगल माइग्रेंट, मतलब इलीगली वहाँ पर रहने के लिए तैयार हो गए हैं। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि या तो उनका डेस्परेशन बहुत ज़्यादा है या फिर उनको बहुत ज़्यादा मिसलेड किया जा रहा है, उन्हें बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की जा रही है। तो दो तरीके से सरकार एक्ट कर सकती है, एक तो एग्रीकल्चर इनकम को बढ़ाने का ट्राई करे और दूसरा इस रैकेट को है ना उसको कंट्रोल करने की कोशिश करे, इस रैकेट पे लगाम लगाने की कोशिश करे। तो ये बेसिकली हमारा पूरा आर्टिकल है। होपफुली आपको ये आर्टिकल समझ में आ गया होगा। हमारा लास्ट आर्टिकल है इस Pegasus spyware targeting journalist in India. ये आर्टिकल thehindu में आया है और प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। मेंस के पर्सपेक्टिव से भी आप मेंशन कर सकते हैं, लेकिन प्री के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। एक चीज़ जो पिछले आर्टिकल में बताना रह गई थी वो ये है कि आप जो है पिछले आर्टिकल को आप मेंशन कर सकते हैं कि किस तरीके से इंडिया से इलीगल माइग्रेंट्स बनकर लोग जो है यूएस में जाना चाहते हैं। वो बताता है कि इंडिया की ग्रोथ स्टोरी जो बहुत ज़्यादा अच्छी दिखाई जा रही है इतनी अच्छी नहीं है। इंक्लूसिव ग्रोथ अभी भी नहीं हो रही है। लोअर स्ट्रेटा लेवल पर लोगों की हालत अभी भी ठीक नहीं होने के कारण लोग अपना देश छोड़ करके दूसरी कंट्री में जाना चाहते हैं। तो बेसिकली इंक्लूसिव ग्रोथ में चैलेंजेस में आप dunki रूट का जिक्र कर सकते हैं, मेंशन कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस आर्टिकल की।
बेसिकली ये आर्टिकल आपके प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मेंस पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है। आप मेंशन कर सकते हैं, सर्वेलेंस स्टेट के बारे में बात कर सकते हैं, राइट टू प्राइवेसी के अगेंस्ट में ये चैलेंजेस में ये सारी चीज़ें आप मेंशन कर सकते हैं जो पेगासस स्पाईवेयर किया जा रहा है। ठीक, शुरू करते हैं न्यूज़। क्या है एक्चुअल में ये पेगासस स्पाईवेयर, इसको समझते हैं। The Washington Post and the Amnesty International report claim that the Pegasus spyware targeted journalist in India. Washington Post जो कि एक न्यूज़पेपर है यूएस का, और एमनेस्टी इंटरनेशनल की एक रिपोर्ट आई है। एमनेस्टी इंटरनेशनल बेसिकली एक इंटरनेशनल एनजीओ है जो ह्यूमन राइट वायलेशन के बारे में आवाज़ उठाता है, एडवोकेसी करता है ह्यूमन राइट्स की। ठीक, तो ये दोनों के द्वारा जो है आवाज़ उठाई गई है। एक रिपोर्ट में बताया गया है कि इंडिया के जो जर्नलिस्ट हैं उनको टारगेट किया जा रहा है पेगासस स्पाईवेयर के द्वारा। कौन से जर्नलिस्ट हैं? एक का नाम है सिद्धार्थ वरदराजन जो कि the wire के एडिटर हैं, और दूसरे हैं Anand Mangale of South Asian editor of the Organised Crime and Corruption Report Project, OCCRP के एडिटर हैं। इन दोनों को टारगेट किया गया है, ऐसा वॉशिंगटन पोस्ट में और एमनेस्टी इंटरनेशनल रिपोर्ट में बताया जा रहा है। बेसिकली इनको किस तरीके से अटैक किया इसको समझने का ट्राई करते हैं। ये चीज़ें आपको प्रीलिम्स में पूछी जा सकती है। Security lab concluded that a message to facilitate a zero click exploit had been sent to Mister Mangale phone over his iPhone iMessage app on August 23। ठीक है, तो जो लैब है उसमें जो है जब चेक किया गया तो ये पाया गया कि ज़ीरो क्लिक एक्सप्लॉइट का यूज़ किया गया है पेगासस वायरस को इंस्टॉल करने के लिए। जो स्पाईवेयर है उसको इंस्टॉल करने के लिए क्या यूज़ किया है, ज़ीरो क्लिक एक्सप्लॉइट को यूज़ किया गया है। Once receive the message was design to covertly install Pegasus on the device. जैसे ही मैसेज वहाँ पर आई मैसेज में पहुँचता है वैसे ही ऑटोमेटिकली कुछ किए बिना भी आपका पेगासस जो स्पाईवेयर है वो इंस्टॉल हो जाता है मोबाइल में। है क्या ये ज़ीरो क्लिक एक्सप्लॉइट, इसको समझते हैं। ये आपको प्रीलिम्स में पूछ सकते हैं, प्लीज़ इसको आ, याद रखेंगे। ठीक, zero click exploit refer to malicious software that allow spyware to install on a device without the device owner's consent. ठीक है, तो ज़ीरो क्लिक एक्सप्लॉइट क्या है, एक सॉफ्टवेयर है, मेलिशियस सॉफ्टवेयर है जो क्या अलाउ करता है स्पाईवेयर को। यहाँ पर पेगासस है स्पाईवेयर, उसको अलाउ करता है इंस्टॉल होना without the device owners consent. Generally क्या होता है, कोई भी आपको मेल आता है या मैसेज आता है और उसमें एक लिंक आती है, जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करते हैं तभी जो है आपके इसमें वायरसेस इंस्टॉल होते हैं। लेकिन इस पर्टिकुलर केस में ज़ीरो क्लिक एक्सप्लॉइट में अगर आपके मोबाइल में सिर्फ मैसेज भी आ जाता है तो ऑटोमेटिकली जो स्पाईवेयर होगा वो आपके मोबाइल में इंस्टॉल हो जाएगा। ये क्या है, ज़ीरो क्लिक ज़ीरो क्लिक एक्सप्लॉइट है, ठीक? ये आपको याद रखने की ज़रूरत है। More importantly it does not require device owner to perform any action to initiate and complete the installation. जो ओनर है उसको कुछ करना ही नहीं है, जस्ट आपके मोबाइल में मैसेज आया कोई भी और आपके मोबाइल में pegasus सॉफ्टवेयर क्या हो जाएगा, स्पाईवेयर इंस्टॉल्ड हो जाएगा। The specific exploit allegedly in use on the two device is called blast blast, ठीक है। तो जो हम यूज़ कर रहे हैं प्रोसेस उसको क्या कहा गया है, ब्लास्ट ब्लास्ट कहा गया है। पहले इसे ब्लास्ट पास कहा जाता था, अब इसे ब्लास्ट पास्ट कहा जा रहा है, ठीक है। तो ये दो फेजेज़ में होती है, इसको, है ना, दो फेजेज़ में आप pegasus स्पाईवेयर इंस्टॉल्ड कर सकते हैं, किसमें, स्मार्टफोन में, ठीक है। तो आपको याद रखना है ये जो टर्म्स हैं इनको, एक टर्म हो गया हमारा ज़ीरो क्लिक एक्सप्लॉइट और दूसरा हो गया ब्लास्ट पास्ट, ठीक है। ये रिसेंटली इन द न्यूज़ करके आपको पूछा जा सकता है, zero click exploit, blast blast and एक और जो पिछले वाले केसेस में हुआ था जब pegasus स्पाईवेयर इंडिया के बहुत सारे पॉलिटिशियन को क्या कर रहा था, सर्वेलेंस कर रहा था, उसमें इंस्टॉल होकर के, तो उस केस में जो प्रोसेस यूज़ की गई थी वो क्या थी, पॉइन योर होम, ठीक है, ये प्रोसेस यूज़ की गई थी। तो ये जो तीनों टर्म है, blast past, zero click exploit, ये रिसेंटली इन द न्यूज़ करके आपको पूछा जा सकता है किससे रिलेटेड है, स्पाईवेयर से रिलेटेड है, है ना, कहीं ना कहीं pegasus से भी रिलेटेड है, ऑब्वियसली pegasus को ही जो है इंस्टॉल किया जा रहा है इसके थ्रू, तो ये आपको प्री में पूछा जा सकता है, ठीक है। जो स्पाईवेयर कंपनी है ऑब्वियसली जो pegasus है उनसे पूछा गया कि ये क्या चल रहा है, तो उन्होंने डिनाई कर दिया, बोले हम लोग जो है लीगल रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही जो है सारी चीज़ें कर रहे हैं, इलीगल हम कुछ भी नहीं कर रहे हैं, और उन लोगों ने सिरे से खारिज कर दिया है इन चीज़ों को, ठीक है। तो आप लोग ये सारी चीज़ें, है ना, राइट टू प्राइवेसी वाले में चैलेंजेस में भी लिख सकते हैं, जो pegasus स्पाईवेयर के थ्रू सर्वेलेंस किया जा रहा है, जो कि स्टेट स्पॉन्सर्ड सर्वेलेंस भी हो सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ों को आप लोग मेंशन कर सकते हैं अपने मेंस में भी, और प्री के लिए इम्पॉर्टेंट तो है ही, जो हमने समझने की कोशिश की है, ठीक। ये हमारा आर्टिकल था। That's it for today. Thank you and enjoy your day.